तो आज हमने हर्षिता के लिए एक टेंट लिया है तो मैंने सोचा कि उसे देने से पहले चक भी हो जाएगा और मैं अन्बॉक्सिंग भी कर लूँगा तो हमने अभी इसका बेस बना लिया है तो फिर अब मेरे को कुछ गड़बर लग रही है तो फिर मैं फिर से अभी लगा और यह मैंने मेरे को पता जला कि अभी इसमें गड़बर हो गई है तो फिर आप मैं इसे फिर से बनाओंगा कुछ देर में अब मैं मैं लगा रहा हूं उससे पहले और मेरे मेरे को परेशानी आ रही है बहुत ज़्यादा और अब मैं उपर के लगा रहा हूए लेकिन मुझे फिर से सारा का सारा भाऩाना पड़ेगा और मैं सही कर दिया है और अब मैं तुरा इस कबेश बना दिया है और थोड़ी दियर में ये कंप्लीट होने बाला है और मैंने इसके दोनों कनेक्टेर्स भी लगा दिये हैं और ये और और अब ये बेस बनने वाला है वेलरे हैं11 कुछ डियर में तो आप जब आया हुआ और मैंने के सिसे बार बर लगाना पढ रहे हैं और लेकिन मैंने इसे और मुझे बस इसकी तीन रट लगानी है और यह पहली रड लगा गादी है और यह आप मैं दूसरी रड लगाने जा रहा हूं और यह से टूट गया मेरा जो नो शायट से टूट गया मेरा बेश अब तक लेकिन मैंने हाँ भार नहीं मानूँगा और मैं जोड़ता जाओंगा और पूरा कम्प्लीट करके दिखाओंगा और ये अब मैं ठख गया हूँ लेकिन फिर बिज़े बनाना है और ये अब मैं बाहर निकला और मैंने दूसरी रोड ली है और मैं अब कुछ देर में ही लगा दूँगा और इसे कम्प्लीट कर दूँगा को और ये में अपेच直ए स्टार्ट कर दी है इस दूसरी रोड की और मैंने यह रोड लगा दी फिम कि ऑ्सिरग और इसन साइब में बिघंगाने जाओ रह हूं Pis और मैंने थार्ड ले ली थे आहर लगा दिया है और यह हमारा बेस खताम बन गया है हमारा बेस कम्प्लीट लेगे ना भी भी तूटे जा रहा है मैं क्या करूं और यह मैंने जोड़ दिया अब सारा बेस अब यह पूरा बेस मेरा बन चुका है ये और अब बन चुका है तो अब हम इसका कवर इसके उपर लगाएंगे मैं पीछे से लगा रहा हूं में को पता है मैं देखनी रहा इसलिए मैं जल्दी से लगा के आपको दिखाऊंगा और यह ओल्मूस्ट लग गया है यह ओल्मूस्ट थोड़ा सा रह गया है इस बस इसमें और यह दो साइड्स का कंप्लीट हो गया है मर अब और मैं थर्ड साइड करने जा रहा हूं और अब हमारा बेस पूरा कंप्लीट होके अब हमने इस पर हाउस भी लगा दिया और अब हमारा हाउस कितना मस लग रहा है यह अब हमारा हाउस पूरा कंप्लीट हो गया है देख और आप मैं इसके अंदर को सुनगा और इसके अंदर अब हम लगाएंगे लाइट लाइटिंग से यह और सुन्हार हुज जाएगा फिर अब मैं अंदर और देखो यह कितना बढ़ा है कि मैं इसमें पूरा फिटा हो गया हूं और अब देखना मैं क्या करो और यह मैं अब इसमें मैंने इसमें लाइड लगा दी है और अब हम देखेंगे इसके अंदर का व्यू कुछ भी देर में और यह देखो मैंने अंदर की लाइड स्टार्ट कर दिया और मैं फिर से अंदर चला गया हूं और अब मैं वह बहर और यह हम देखेंगे अब अंदर कभी यह किता अच्छा लग रहा है और ये देखिए बहुत अच्छी ओली लाइट से उम्हेरे पास और ये अब मैं नेश में पिलो और तदर लगा दिये और मैं लाइट भी जला दी है और मैं अराम से लेटा हूँ अब ये मेरे को मजा आ रहा है मैं सौझाओंगा बाइबा झाल के पाई